अपनी ही राशि में आते ही सूर्य करेंगे धमाल। इन चार राशियों की चमकेगी किस्मत। इन चीजों की रखनी होगी सावधानी।
मेरे यूट्यूब पेज एस्ट्रो नरेश पर आपका स्वागत है। नमस्कार, मैं हूं नरेश कुमार। सबसे पहले उन दर्शकों का धन्यवाद जिन्होंने पेज को Subscribe किया है, पेज के वीडियोस को शेयर कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं और comment बॉक्स में हमें अपनी राय भी लगातार भेज रहे हैं। दोस्तों, ज्योतिष में सूर्य को पिता का दर्जा दिया गया है, यानी कि सूर्य की बड़ी इंपॉर्टेंस है, क्योंकि सूर्य एक ऐसे ग्रह हैं जो धरती पर लाइफ देते हैं, चाहे वो प्रकृति है, प्रकृति है, चाहे वो इंसान है, पेड़ पौधे हैं, सबको जो लाइफ आती है वो सूर्य से आती है। सूर्य के बिना हम लाइफ की कल्पना भी नहीं कर सकते। तो ऐसे सूर्य जब आपकी कुंडली में शुभ गोचर में आ जाते हैं तो आपको उसके बहुत अच्छे फल मिलते हैं। ज्योतिष के लिहाज से देखें तो सूर्य जो है वो आपकी कुंडली में लगन के कारक होते हैं, आपकी हेल्थ के कारक सूर्य होते हैं, बोन्स जो होती हैं बॉडी में उसके कारक सूर्य होते हैं, हार्ट के कारक सूर्य हैं। यदि हम फाइनेंसेस की बात करें तो आपके करियर के कारक सूर्य हैं। काम हर कोई करता है, लेकिन करियर में हाइट कितनी मिलेगी वो आपकी कुंडली में सूर्य की स्थिति पर निर्भर करती है। और सूर्य जब जब आपकी कुंडली में अच्छे होते हैं वो आपको उसके अच्छे परिणाम मिलते हैं, भले ही वो महादशा में आए, अंतर्दशा में आए या गोचर में आए। तो गोचर में सूर्य जो है वो परिवर्तन हो रहे हैं, राशि परिवर्तन कर रहे हैं। 16 अगस्त को सूर्य अपने घर में आ रहे हैं। अपने घर यानी कि सिंह राशि में। सूर्य की एक ही राशि है, वो है सिंह राशि। और जब सिंह राशि में सूर्य आएंगे तो उससे किसको फायदा होगा, सबसे पहले इस पे चर्चा करेंगे। चार राशियां ऐसी हैं जिसको इसका फायदा होगा सूर्य के राशि परिवर्तन का, और दो राशियां ऐसी हैं जिनको थोड़ा सा सावधान रहना चाहिए। अंत में सूर्य की कुछ रेमेडीज भी बताते जाएंगे, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। तो सबसे पहली राशि जिसको इसका फायदा होने जा रहा है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों के लिए सूर्य का गोचर तीसरे भाव में होगा। सूर्य चूंकि पाप ग्रह माने गए हैं, इसलिए उनका गोचर जो है वो तीसरे भाव में अच्छा माना जाता है। तीसरे भाव में सूर्य की अपनी राशि आएगी सिंह राशि, और सिंह राशि में सूर्य जब यहाँ पर गोचर करेंगे तो मिथुन राशि के जातकों के लिए पराक्रम में वृद्धि कर देंगे। लगन के कारक तो हैं ही, लेकिन यहाँ पर इस कुंडली में जो मिथुन राशि की कुंडली आपके सामने नजर आ रही है, यहाँ पर देखिए सर्कल नजर आ रहा है, वहां पर आपको सिंह राशि नजर आएगी। सूर्य यहाँ पर गोचर करेंगे। तो सूर्य जब शुभ गोचर में होंगे तो आपको करियर के साथ साथ आपकी हेल्थ के साथ साथ यहाँ पर पराक्रम में वृद्धि कर देंगे। आपके कॉन्फिडेंस में जो है वो वृद्धि आ जाएगी। कोई भी काम आप करेंगे पूरी डिटर्मिनेशन के साथ करेंगे। ये भाई का भाव है, ये जो तीसरा भाव होता है ये आर्ट का भाव होता है, ये भाई का भाव है। आपके जो लोग कला से जुड़े हुए हैं उनको सूर्य की इस पोजीशन का काफी फायदा होगा। लगभग एक महीने के लिए सूर्य रहते हैं एक राशि में, तो यहाँ जब तक सूर्य हैं तब तक आपको अपने ब्रदर से सहयोग मिल सकता है। ब्रदर की हेल्थ को लेकर कोई इशू है तो वहां पर थोड़ी सी चीजें बेटर हो सकती हैं। तालमेल में कमी चल रही है तो तालमेल बेटर हो सकता है। हेल्थ के मामले में सूर्य मदद करेंगे यहाँ पर आपकी, और इसके अलावा सूर्य आपको करियर में डेफिनेटली यहाँ पर मदद करेंगे। तो ये मिथुन राशि के जातकों के लिए रहेगा जब तीसरे भाव में सूर्य यहाँ पर गोचर करेंगे। अगली राशि जिसको इसका फायदा होने जा रहा है वो है तुला राशि। तुला राशि की कुंडली आप देखिए, लगन जो है वो सामने नजर आ रही है आपको स्क्रीन में। यहाँ पर देखिए सूर्य ग्यारहवें भाव में नजर आ रहे हैं। अब ग्यारहवां भाव क्या होता है? ग्यारहवां भाव एलिवेशन होता है, तरक्की होता है। दसवें से हम कर्म देखते हैं, ग्यारहवें से हम आय देखते हैं। लाइफ में जितनी भी वृद्धि होती है आपकी वो ग्यारहवें भाव से आती है। ग्यारहवें भाव को इच्छाओं के भाव के तौर पर देखा जाता है। यहाँ पर जब सूर्य अपनी राशि में आ जाएंगे तो निश्चित तौर पर आपकी इच्छाओं की पूर्ति का काम करेंगे, आपकी आय में वृद्धि करेंगे। पंचम भाव को यहाँ से देखते हैं और आपको यहाँ ये इजी गेंस का भाव होता है। इच्छाओं की पूर्ति होना ही सबसे जो है वो बड़ी चीज मानी गई है कलयुग में, क्योंकि इच्छाएं सब रखते हैं लेकिन पूर्ति नहीं होती। लेकिन सूर्य जब यहाँ पर आएंगे तो आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि करेंगे, आपकी आय में वृद्धि करेंगे, आपकी जो एलिवेशन है, यदि कोई तरक्की पेंडिंग है तो तरक्की आपकी हो सकती है। यहाँ पर सूर्य तुला राशि के जातकों के लिए ग्यारहवें भाव के फल करेंगे। ग्यारहवां भाव कुंडली में कलयुग के लिहाज से अच्छा माना जाता है। हालांकि जो तीन, छह और ग्यारह भाव होते हैं ये अच्छे भाव नहीं होते, लेकिन चूंकि ग्यारहवां भाव हर तरह का फल देता है आपको, वो इसलिए अच्छा माना जाता है। कोई भी ग्रह जब यहाँ पर आता है तो उसके फल अच्छे माने जाते हैं। और जब रावण की ने ग्रह बांधे थे सारे, शनि को बांध लिया था, शनिदेव को बांध लिया था, तो उन्होंने भी ग्यारहवें भाव में बांधा था अपनी कुंडली में। तो ये आ, कहा जाता है। तो ग्यारहवां भाव जो है वो आपके लिए कलयुग के लिहाज से बहुत अच्छा होता है। हालांकि ये छठे से छठा भी होता है, कुछ इसके खराब परिणाम भी होते हैं, लेकिन जितने आपको मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में चीजें चाहिए होती हैं वो ग्यारहवें भाव से आती हैं और ग्यारहवां भाव आपकी लाइफ में जो है वो अच्छा रोल प्ले करता है। और अगली राशि जिसको इसका फायदा होने जा रहा है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लिए सूर्य दसवें भाव में गोचर करेंगे। ये कुंडली आप लगी हुई देख सकते हैं। यहाँ पर सिंह राशि में सूर्य है जो कि दसवें भाव में है। अब दसवां भाव क्या होता है? दसवां भाव आपकी कुंडली में कर्म का भाव है। भले ही आप जॉब करते हैं, आप फ्रीलांस का काम करते हैं, आप कारोबार करते हैं, यहाँ पर सूर्य का गोचर सबसे अच्छा माना गया है। जिनकी कुंडली में यहाँ पर सूर्य होता है उनका जन्म दोपहर के समय होता है। सूर्य यहाँ पर आकर दिग्बली हो जाते हैं। बारह से दो के बीच का जन्म हो तो सूर्य इसी जगह पर आएंगे। और बारह से दो आप इमेजिन करिए सूर्य कहाँ पर होते हैं, पीक पे होते हैं। जब यहाँ पर सूर्य आ जाते हैं तो यहाँ पर दिग्बली हो जाते हैं। दिग्बली सूर्य आपको डिटर्मिनेशन देता है काम करने की। चूंकि करियर के कारक सूर्य हैं, लगन के भी कारक सूर्य हैं, हेल्थ के भी कारक सूर्य हैं, तो वृश्चिक राशि के जातकों को अगला एक महीना 16 अगस्त के बाद काम करने की ताकत बहुत मिलेगी, काम करने पर फोकस बहुत ज्यादा रहेगा, कारोबार में वृद्धि करने का यहाँ पर काम करेंगे और पूरी डिटर्मिनेशन के साथ अपने काम में जुटेंगे। ये काम का महीना है, ये कार्य पर फोकस करने का महीना वृश्चिक राशि के जातकों के लिए। सूर्य यहाँ पर डेफिनेटली आपकी हेल्प करते हुए जरूर नजर आएंगे। अगली राशि जिसको इसका फायदा होने जा रहा है वह है मीन राशि। आप कुंडली देख सकते हैं, यहाँ पर मीन राशि की कुंडली है और सूर्य यहाँ पर छठे भाव में गोचर कर रहे हैं। छठे भाव में सूर्य की सिंह राशि है और सूर्य का गोचर वहां पर है। सूर्य का गोचर तीसरे, छठे, दसवें, ग्यारहवें में अच्छा होता है। तो मीन राशि के जातकों के लिए सूर्य छठे भाव में गोचर करेंगे। और छठा भाव क्या है? छठा भाव आपके रोग का भाव है, आपके ऋण का भाव है, आपके शत्रु का भाव है। अब सूर्य ओवरऑल हेल्थ के कारक होते हैं, लगन के कारक होते हैं। तो सबसे पहले तो यह है कि यदि किसी को दवा काम नहीं कर रही, यदि कहीं फिजिकल प्रॉब्लम है, तो यहाँ पर सूर्य की हेल्प से वो फिजिकल प्रॉब्लम जाती लगेगी। यदि किसी के ऊपर कोई कोर्ट केस चल रहा है, क्योंकि लिटिगेशन का भी भाव छठा ही होता है, तो यहाँ पर आपको मदद मिल सकती है। यदि आपके ननिहाल पक्ष में कोई समस्या है तो वहां पर आपको जो है वो अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है, क्योंकि जो छठा भाव होता है वो फोर्थ से थर्ड होता है और फोर्थ से आपकी मदर का विचार किया जाता है, यहाँ से थर्ड जो है वो आपका ननिहाल पक्ष आएगा, मामा का घर आप मान लीजिए, तो यहाँ पर वहां से आपको अच्छी खबर मिल सकती है। कोर्ट केसेस के मामले में आप जो है वो थोड़ी सी आपको राहत मिलती हुई नजर आएगी। यदि कोई कर्जा है तो वहां पर हो सकता है कि कर्ज से मुक्ति की शुरुआत हो जाए। ये चीजें आपको देखने को मिलेंगी जब सूर्य यहाँ पर आएंगे छठे भाव में। तो ये चार राशियां ऐसी थी जिनको डेफिनेटली सूर्य के इस गोचर का फायदा होने जा रहा है। अब दो राशियां ऐसी हैं जिनको थोड़ा सा सावधान रहना चाहिए। एक राशि है कन्या राशि। आप देख सकते हैं यहाँ पर कन्या राशि की कुंडली लगी हुई है, सूर्य यहाँ पर बारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं। बारहवें भाव में जाना सूर्य का अच्छा नहीं है। सूर्य बारहवें भाव में गोचर करेंगे तो छठे को देखेंगे, जो रोग ऋण शत्रु का भाव है उसके आपको खराब फल नजर आएंगे। यहाँ पर शनि पहले ही आप देख सकते हैं छठे भाव में गोचर कर रहे हैं। तो सूर्य शनि का समसप्तक बनना आपकी कुंडली में कन्या राशि के जातकों के लिए छह बारह पे अच्छा नहीं है, ये स्थिति अच्छी नहीं है। हालांकि शनि का छठे का गोचर अच्छा चल रहा है आपके लिए, लेकिन सूर्य का सामने आ जाना, समसप्तक बनाना, ये अच्छा नहीं है आपके लिए। आपको थोड़ा सा यहाँ पर खर्च में वृद्धि हो सकती है। हो सकता है कि कहीं ना कहीं कोई आपको आ, आपके लिए हेल्थ का इशू खड़ा हो जाए, क्योंकि छठ बारहवां भाव जो होता है वो हॉस्पिटलाइजेशन का भी भाव होता है। यहाँ पर ये चीज जरूर ध्यान में रखनी पड़ेगी कन्या राशि के जातकों को। खर्चे थोड़े से आपके बढ़ सकते हैं, इसके लिए आपको अपने आप को मानसिक तौर पर तैयार करना चाहिए मिड ऑफ अगस्त से लेकर मिड ऑफ सितंबर तक। अगली राशि जिसके लिए ये अच्छा नहीं है वो है आपकी मकर राशि। मकर राशि के जातकों के लिए आप देखिए कुंडली जो नजर आ रही है, यहाँ पर सूर्य अष्टम भाव में गोचर करेंगे, वही स्थिति है, समसप्तक बन रहा है और सूर्य यहाँ पर धन भाव को देख रहे हैं, शनि वहां पर पड़े हुए हैं। ये दोनों आपस में अनिमिकल प्लेनेट हैं, यानी कि दोनों आपस में मित्र भाव नहीं रखते, शत्रु भाव रखते हैं, समसप्तक पे हैं, एक दूसरे को देख रहे हैं, वो वहां पर भी धन का भाव इन्वॉल्व है। और एट्थ हाउस जो आयु का भाव होता है, जो लॉस का भाव होता है, जो सडन एक्सीडेंट का भाव होता है, वहां पर सूर्य का गोचर है। तो ये स्थिति अच्छी नहीं है, गाड़ी धीमी चलाइए। यदि आप कोई ऐसा काम करते हैं जहां पर दुर्घटना की संभावना रहती है, वहां पर अपना ध्यान रखिए जरूर।
धन का जो है वो आप, आपकी यहाँ पर हानि हो सकती है, इसलिए थोड़ा सा आपको सावधान रहना पड़ेगा। अष्टम सीक्रेसी का भाव होता है, अपने पासवर्ड मेक इट श्योर कि थोड़ा सा सेफ रखिए, सिक्योर रखिए। आजकल आपको कोई फोन आता है, आपका पासवर्ड पूछा जाता है, आपके एटीएम का पिन पूछा जाता है, आपकी बैंक डिटेल पूछी जाती है और बाद में पता लगता है कि आपका पैसा सारा निकल गया। इस मामले में आपको जरूर सावधानी रखनी चाहिए मकर राशि के जातकों को, क्योंकि एट्थ हाउस सीक्रेसी का भी भाव है, ये दो पाप ग्रहों के प्रभाव में आ गया है, यहाँ पर नुकसान हो सकता है, इससे थोड़ा सा जरूर बच के रहिए। जाते जाते यदि आपकी कुंडली में सूर्य की स्थिति कमजोर है, राहु केतु एक्सिस में है, तो सूर्य के जो मंत्रास हैं वो करिए। बीज मंत्रा होता है ओम भास्कराय नमः, उसका जप किया जा सकता है। सूर्य को जल देना अच्छा उपाय है। इसके अलावा आप सूर्य का दान कर सकते हैं, गुड़ दान किया जा सकता है, गेहूं दान किया जा सकता है, घी दान किया जा सकता है संडे के दिन। और सूर्य नमस्कार की एक्सरसाइज करिए मॉर्निंग में उठकर, वो आपके लिए डेफिनेटली काफ़ी लाभदायक होगी। ये खास तौर पर उन लोगों को जिनकी हेल्थ को लेकर इशू है, वहां पर सूर्य के ये उपाय बहुत अच्छा काम करते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा इस पर कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए। यदि ये वीडियो अच्छा लगे तो उसे शेयर जरूर करिए, पेज को Subscribe जरूर करिए। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।